अभी चल रहा है रक्षाबंधन और आप सभी को मेरी तरफ से रक्षाबंधन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। चलो जानते हैं रक्षाबंधन के बारे में। भारतीय धर्म संस्कृति के अनुसार रक्षाबंधन का त्यौहार श्रावण माह की पूर्णिमा को मनाया जाता है। यह त्यौहार भाई बहन के स्नेह यानी कि प्यार की डोर में बनता है। इस दिन बहन अपने भाई को आरती उतारकर भाई के मस्तक पर टीका लगाकर रक्षा का धागा बांधती है, जिसे राखी कहते हैं। यह एक सनातनी त्यौहार है जो प्रतिवर्ष श्रावण मास की पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। कैसे हो आप सब? आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे Sanatan on YouTube. मैं हूं आपका दोस्त सोहन इंगड़े और आगे जानते हैं रक्षाबंधन के बारे में। रक्षाबंधन में राखी जिसे हम आज कहते हैं वह मूल रूप से रक्षा सूत्र कहा जाता है। इस दिन रक्षा सूत्र का अधिक महत्व होता है। जिसे आज हम राखी कहते हैं उसे मूल रूप से रक्षा सूत्र कहते हैं। राखी कच्चे सूत, रंगीन कलावे, रेशमी धागे या सोने और चांदी की भी हो सकती है। रक्षाबंधन का त्यौहार मूल भाई और बहन का है। रक्षा का मतलब होता है सुरक्षा और बंधन का मतलब होता है बाध्य। बाध्य यानी उसमें बांध लेना। दोस्तों, अगर आप नए हो इस चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छी लग रही होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताना आपका रक्षाबंधन कैसा गया और आपने आपके बहन को क्या गिफ्ट दिया। श्रावण में पूर्णिमा के दिन रक्षाबंधन का त्यौहार माना जाता है और बहन अपने भाई के लिए सुख, समृद्धि, उन्नति की प्रार्थना भगवान से करती है। राखी जो होती है वो सर्वप्रथम भगवान को बांधी जाती है। यह कार्य घर की प्रमुख महिला करती है। रक्षाबंधन के दिन भाई अपने बहन को राखी के बदले कुछ उपहार देता है। हिंदू धर्म में सभी धार्मिक अनुष्ठानों में रक्षा सूत्र बांधते। यह कार्य पंडित या आचार्य के द्वारा किया जाता है और जब ये रक्षा सूत्र या या रक्षा या राखी बांधी जाती है तब संस्कृत में एक श्लोक पढ़ा जाता है। वो श्लोक कुछ इस तरह है। यो न बंधे बलिराजाय दानवेंद्रय महाबलाय तेन तवामपि बंधनेमिपि रक्षे मचल माचल माचल। मैं फिर से मंत्र पढ़ता हूँ। यो न बंधे बलिराजाय दानवेंद्र महाबली तेन त्वं त्वंपि बंधनामि बंधनामि रक्षे माचल माचल। इसका अर्थ होता है जिस रक्षा सूत्र से महान शक्तिशाली दानवेंद्र राजा बलि को बाध्य किया गया है उसी सूत्र से मैं तुझे बांधता हूँ। हे रक्षा राखी, तुम अडिंग रहना, यानी कि तुम अपने संकल्प पे संकल्प से विचलित न होना, यह यह इस श्लोक का और इस मंत्र का अर्थ होता है। इस श्लोक में, इस मंत्र में जिसमें रक्षाबंधन का संबंध राजा बलि से स्पष्ट रूप में दिखाई देता है। इसकी कहानी हम आगे जानेंगे, लेकिन उसके पहले हम सुनते हैं अनुष्ठान, यानी कि राखी पूर्णिमा के दिन क्या-क्या करते हैं और कैसे करते हैं। तो प्रातःकाल स्नानादि से निवृत्त होकर लड़कियां और महिलाएं पूजा की थाली सजाती है। थाली में राखी के साथ रोली या हल्दी, चावल, दीपक, मिठाई और कुछ पैसे भी होते हैं। लड़के या पुरुष तैयार होकर टीका करवाने के लिए पूजा या किसी उपयुक्त स्थान पर बैठ जाते हैं। पहले अभिष्ठान मतलब पहले अभिष्ट देवी देवता होते हैं घर के अंदर, उनकी पूजा की जाती है। इसके बाद रोली या हल्दी से भाई का टीका करा जाता है, मतलब जो कुमकुम होता है उससे भाई का तिलक करवा जाता है। बाद में चावल के टीके मतलब चावल को टीके पर लगाया जाता है और सिर पर छिड़का जाता है। उसकी आरती उतारी जाती है भाई की और दाहिनी कलाई पर राखी बांधी जाती है और मिठाई खिलाई जाती है और बहन को उपहार या फिर धन देने का, धन देकर आशीर्वाद देते हैं। मतलब भाई जो होता है वो भाई कलाई पे राखी बांधने के बाद बहन को उपहार के रूप में आशीर्वाद, पैसे या कुछ उपहार दे सकता है। इस प्रकार रक्षाबंधन के अनुष्ठान को पूरा करके भोजन किया जाता है और रक्षाबंधन का अनुष्ठान पूरा होने के बाद बहन द्वारा रखा गया व्रत भोजन करके पूरा किया जाता है। अब इसके बारे में कुछ जानकारी जानते हैं जो कि पुराण में है कुछ, तो उसका मतलब रक्षाबंधन का जो इतिहास है वो कुछ इस तरीके से है। भविष्य पुराण में वर्णन मिलता है कि देवी और दानव मतलब देव और दानव के बीच में जब युद्ध शुरू हुआ था और तब दानव हावी हो रहे थे, मतलब दानव तब देवताओं के ऊपर हावी हो रहे थे। यह नज़र आने के बाद भगवान इंद्र घबरा गए और उन्होंने बृहस्पति के पास गए पूछने के लिए, कुछ सलाह मशवरा करने के लिए। वह बेटी इंद्र की पत्नी इंद्रायणी सब सुन रही थी। उन्होंने मतलब जो इंद्रायणी थी वो सुन रही थी इंद्र के बारे में, जो कि इंद्र को थोड़े से वंचित हो गए थे कि युद्ध कैसा जीतना है। उसके बाद में इंद्रायणी क्या किया, इंद्रायणी ने एक मंत्र से उन रेशम का धागा लेकर उसके और मंत्रों से शक्ति पवित्र करके अपने पति के हाथ पर बांध दिया। संयोग से इंद्र वो युद्ध जीत गए और दानव हार गए। लेकिन उस और जिस दिन वो धागा इंद्रायणी ने इंद्र देव की कलाई पर बांधा वह श्रावण की पूर्णिमा थी और इसी दिन से वह धागा बांधने की प्रथा शुरू हो गई। और एक कथा ऐसे भी मिलती है जिसमें राजा बलि का नाम आता है। राजा बलि आपने सुनी होगी। राजा बलि बहुत बड़े दानवीर थे, तब उन्हें दानवेंद्र का नाम दिया गया। तो दानवेंद्र राजा बलि ने जब सौ यज्ञ पूरे कर लिए और स्वर्ग का राज्य छीन लिया, मतलब उन्होंने राज्य स्वर्ग को छीन लिया था इंद्र से, तब इंद्र और आदि देवी देवता भगवान विष्णु के पास प्रार्थना करने गए कि राजा बलि ने हमारा पूरा जो इंद्रलोक है वो छीन लिया गया है। उसके बाद भगवान भगवान विष्णु ने वामन अवतार लिया और वामन अवतार लेने के बाद वो ब्राह्मण का वेश लेकर राजा बलि से भिक्षा मांगने पहुँचे। अब राजा बलि जो थे वो बहुत दानवीर थे और तब उन्होंने भगवान विष्णु जो थे वो उन्होंने वामन अवतार लिया था और वामन अवतार में उन्होंने राजा बलि से तीन पग भूमि की मांग की। अब राजा बलि जो थे तो वो दानवीर थे दानवीर थे तो उन्हें लगा तीन पग यानी कि कुछ भी नहीं और ये ब्राह्मण है, तीन पग में क्या होगा? तो उन्होंने हाँ कह दिया। लेकिन उसके पहले उनके जो गुरु थे, राजा बलि के गुरु ने मना किया था कि ये जो ब्राह्मण है इसे कुछ भी मत दान करना, फिर भी राजा बलि नहीं सुने और उन्होंने तीन पग भूमि दान कर दी। अब भगवान में, भगवान ने तीन पग में ही सारा आकाश, पाताल और धरती नाप लिया। आपको ये कथा तो सुनी होगी और पता ही होगा। तब राजा बलि को रसत में भेज दिया गया। अब रसत क्या होता है? रसत यानी कि वो जगह जहाँ पर आ, मतलब जैसे कैद होता है उस तरीके से रसत होता है। और कुछ समय बाद रसत में राजा बलि ने अपने भक्ति के बल से फिर से भगवान विष्णु को प्रसन्न कर लिया और भगवान को यह वचन मांग लिया कि आपको रात दिन मेरे साथ में ही रहना पड़ेगा, मेरे सामने ही रहना पड़ेगा। अब भगवान में, भगवान ने वचन तो दे दिया था, तो भगवान रात दिन रसत में बलि राजा के साथ रहने लगे और उसके सामने रहने लगे। ये सब हो रहा था तब जब जहाँ पर जो स्वर्ग होता है, स्वर्ग में जहाँ पर भगवान का घर है वहाँ पे लक्ष्मी माता थी। तो लक्ष्मी माता को चिंता होने लगी कि भगवान अब घर पे नहीं लौट सकेंगे या फिर घर पर घर घर पे कब आएंगे, क्योंकि वो तो राजा बलि के साथ है। तब उन्होंने परेशानी में उन्होंने जो नारद जी होते, नारद जी से भगवान लक्ष्मी ने एक सलाह मशवरा किया और नारद जी ने लक्ष्मी जी को एक उपाय बताया जिसमें उन्होंने ये बताया कि आप एक रक्षा सूत्र लेके जाइए और जो राज जो राजा बलि है दानवेंद्र, उनको रक्षाबंधन का सूत्र बांधकर उनसे अपने पति यानी कि विष्णु भगवान की मांग लीजिए। और इसी तरह लक्ष्मी रसद में जाके इंद्र मतलब जो दान दानवेंद्र राजा है उससे उसे बहन के रूप में रक्षा बांधती है और जो दानवेंद्र राजा बलि जो बहुत बड़े दानवीर है वो फिर से अपने स्वयं भगवान विष्णु को ही लक्ष्मी जी को दान कर देते हैं और इस तरीके से लक्ष्मी जी को भगवान विष्णु मिल जाते हैं। तो ये थी छोटी सी स्टोरी राजा दानवेंद्र की। जो पहले मैंने आपको मंत्र सुनाया था, यो न बद्धे बलि राजाय दानवेंद्र महाबलाय, तो ये मंत्र जो था उस मंत्र में जो श्लोक था वो मंत्र की कहानी यही थी। और उसी दिन से मतलब तब से जब से सतयुग है तब से रक्षाबंधन का त्यौहार हर समय मनाया जाता है। रक्षा मंत्र मूल रूप से तब होता था जब कोई संकट रहता था बड़ा, तो उस संकट को पार करने के लिए रक्षा बांध दी जाती थी। और उसी बाद श्रावण की हर पूर्णिमा को रक्षा बांधना, बांधने का जो प्रयत्न या फिर जो संकल्प है वो शुरू हो गया और वहीं से ये प्रथा शुरू हो गई। तो आप सबको मेरी तरफ से रक्षाबंधन का बहुत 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 शुभकामनाएं। आशा करता हूँ आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेटिव और ये थोड़ी छोटी सी कथा आपको अच्छी लगी होगी। शायद आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना, कमेंट करके बताना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलते हैं अगली वीडियो में।